नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। आइए आज इस वीडियो में एक और बेहतरीन कहानी सुनते हैं जिसका शीर्षक है आदमी एक और काम चार। बीरबल की सूझबूझ, बुद्धि और हाजिर जवाबी को कौन नहीं जानता। स्वयं बादशाह अकबर उनके बहुत बड़े दीवाने थे और इस दीवानगी को देख करके दरबार के अंदर जो दूसरे मंत्रीगण थे वो अक्सर बीरबल से ईर्ष्या करते थे और उसको नीचा दिखाना चाहते थे। एक दिन बादशाह अकबर दरबार में बड़े प्रसन्नचित्त भाव से बैठे हुए थे और उस दिन सौभाग्य से बीरबल भी अनुपस्थित था। सभी मंत्रियों ने प्लान बनाया कि आज बादशाह अकबर के पास जाते हैं और बीरबल की बुराइयां करते हैं। तो वो बादशाह अकबर के पास गए और जाकर के कहने लगे, जहाँ पना हम लोगों में क्या कमी है जो आप बीरबल को इतना महत्व देते हो? क्या वह हमसे ज़्यादा विद्वान है? तो अकबर ने कहा कि बहुत फ़र्क है आप में और उसमें, क्या आप फ़र्क जानना चाहते हो? तो सारे के सारे मंत्री बोले कि हाँ महाराज, हम फ़र्क जानना चाहते हैं कि आप उसको इतना महत्व क्यों देते हो। तो उसने कहा कि फ़र्क दिखा देते हैं। तो आप ऐसा कीजिए कि आप बीरबल को संदेशा भेज दीजिए कि वो सात दिनों तक दरबार में ना आए। महाराज अकबर ने कहा है कि सात दिनों तक वो छुट्टी पर रहेगा। तो बीरबल को संदेशा भेज दिया जाता है और उन मंत्रियों से पूछा जाता है कि तुम लोगों में से सबसे विद्वान और चतुर कौन है, मैं उसको बीरबल की जगह पर यहाँ पद पर बिठा देता हूँ और सात दिनों में आपने बीरबल का काम करना है। तो एक व्यक्ति का चयन किया जाता है कि महाराज ये सबसे विद्वान है और ये सबसे योग्य है, इसको बीरबल की जगह पद पर बिठाया जाए। तो उस व्यक्ति को बिठा दिया जाता है। महाराज अकबर कहता है कि मैं सात दिनों के अंदर ही बीरबल में और आप लोगों में फ़र्क दिखा दूंगा कि बीरबल मेरे लिए विशेष क्यों है। तो सभी मंत्रीगण इस बात के ऊपर राजी हो जाते हैं और इन सात दिनों के अंदर महाराज अकबर भी उनकी परीक्षा लेने के लिए विषय ढूंढना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि छठे दिन महाराज अकबर सभी मंत्रियों को बुलाते हैं और बुला कर के कहते हैं कि मेरे राज दरबार के बाहर जो ये महल है, इस महल के पास रात को बड़ी आवाज़ें आती है, तो जाओ जा कर के देख कर के आओ कि क्या माजरा है। तो वो जो <clears throat> मंत्री था जिसको बीरबल की जगह बिठाया गया था, वो वहाँ पर जाता है और जा कर के थोड़ी देर बाद वापस आता है और कहता है कि महाराज वहाँ कुछ नहीं है, वहाँ पर तो बस एक कुतिया ने छोटे छोटे बच्चे दे रखे हैं और उसके कारण वो कू कू करती रहती है। तो महाराज अकबर ने कहा कि उस कुतिया ने कितने बच्चे दिए हैं? तो उसने कहा कि महाराज मैंने तो वो गिने नहीं, मैं अभी जा कर के जहाँ पना गिन करके आ जाता हूँ। वो दोबारा फिर से जाता है और जा कर के फिर वापस आता है, बोलता है कि महाराज उस कुतिया ने पांच बच्चों को जन्म दिया है। तो बादशाह अकबर मुस्कुराते हुए पूछते हैं कि अच्छा मुझे ये बताओ कि उन कुतियों के जो कुत्ती के जो वो बच्चे हैं उसमें कितने नर हैं और कितने मादा हैं। तो वो मंत्री कहता है कि महाराज ये तो मैंने नहीं देखा, अगर आपका आदेश हो तो मैं जा कर के देख आता हूँ। तो वो पुनः जाता है और जा कर के देख कर के आता है और कहता है कि महाराज उसमें से दो नर हैं और तीन मादाएँ हैं। तो उसके बाद अकबर फिर पूछता है कि अच्छा मुझे एक बात और बताओ कि जो नर है वो किस रंग के हैं? तो वो कहता है कि एक तो काला है, दूसरा वो सोचने लगता है, बोला कि महाराज अगर आपके आदेश हो तो मैं दोबारा जा कर के देख आता हूँ। तो उसने कहा कि नहीं, अब जा कर के देख कर के आने की ज़रूरत नहीं है, अब आप बीरबल को बुलाओ। तो कहते हैं कि महाराज सात दिनों का समय आपने दिया था तो छठा ही दिन है। तो कहते हैं कि आप बीरबल को बुलाइए। तो बीरबल को बुलाया जाता है। बीरबल कहता है कि महाराज आपने तो सात दिनों की मेरी छुट्टी की थी, लेकिन आप आज तो छठा दिन है। तो उसने कहता है कि नहीं, मेरे सामने एक बहुत बड़ी समस्या आई है बीरबल, उसका पता लगाओ। जो हमारे दरबार के बाहर महल है, उस महल के पास कुछ अजीब सी आवाज़ें आती है और इस माजरे का पता करो कि ये कौन सी ऐसी क्या समस्या है, किसके कारण ये आवाज़ें आती है। तो कहता है कि जहाँपनाह, जो आपके आदेश मैं अभी सूचना ले आता हूँ। तो उसके पश्चात जब बीरबल वहाँ जाता है, बीरबल देखता है कि वहाँ महल के बाहर एक कुतिया ने पांच बच्चे दे रखे हैं और वो उन बच्चों को देख करके और सारा निरीक्षण करके दरबार में आता है। तो अकबर पूछता है कि बीरबल, मैंने तुझे कुछ काम दिया था, क्या आप मेरे उस काम को पूरा करके आए? तो बीरबल ने कहा कि हाँ महाराज, आपके महल के वहाँ पर एक कुतिया ने पांच बच्चों को जन्म दिया है, जिसमें से दो नर हैं, तीन मादाएँ हैं। जो नर है वो एक काले रंग का है और एक भूरे रंग का है, और जो मादाएँ हैं उनमें से दो काले रंग की हैं और एक सफ़ेद रंग की है। तो सभी मंत्रीगण वहाँ पर बैठे हुए थे और फिर महाराज अकबर ने कहा कि आप लोगों ने फ़र्क देख लिया, आप लोग एक काम को करने के लिए चार बार गए, लेकिन ये व्यक्ति एक बार में ही चार बार का काम करके आ गया। इसका मतलब कि बीरबल को अगर मैं रखता हूँ तो ये चार आदमियों का काम कर सकता है। और जब उसकी हाजिर जवाबी और उसकी योग्यता को उन मंत्रियों ने देखा तो उनका सिर नीचा हो गया। तो इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें किसी की योग्यता के ऊपर शक नहीं करना चाहिए, बल्कि अपनी योग्यता को बढ़ा करके अपना स्थान सुनिश्चित करना चाहिए और जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। आपने मेरी कहानी को सुना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।